अनदेखे शरीर देखे हुए मालूम पड़ेंगे, देखा हुआ शरीर अनदेखा मालूम पड़ेगा। तुम शरीर को देखोगे ऐसा लगेगा कभी तुमने इस शरीर को देखा ही नहीं, और जब देख लोगे और जब दिखाई देगा तो ऐसा लगेगा देखा ही नहीं, और जब सोचोगे दिखा ही नहीं फिर देखोगे तो दिखता है, और जब देख लोगे तो देखोगे तो दिखता है और फिर दिखता नहीं, और जब देखोगे नहीं दिखता फिर दिखता है और दिखता नहीं। ऐसा भक्त पागल हो जाता है, और ऐसे पागल भक्त, ऐसे भक्तों की जरूरत है। ऐसे पागल भक्त ही परमात्मा की सेवा कर सकते हैं, ऐसे पागल भक्त ही परमात्मा की आराधना कर सकते हैं, ऐसे पागल भक्त ही परमात्मा हो सकते हैं। ऐसा मत सोचना कि गुरु के आध्यात्मिक संबंध शिष्यों के साथ तुरंत ही कायम हो जाते हैं, समय लगता है। गुरु को समय लगता है, शिष्यों को समय लगता है, क्योंकि शिष्य पूरा समर्पित अभी नहीं। गुरु तो समर्पित है लेकिन शिष्यों की तरफ से अभी समर्पण पूरा नहीं, तो गुरु चाहकर भी आध्यात्मिक संबंध कायम नहीं कर पाता। और गुरु इतना प्यासा है, इतना अधूरा है कि बिना आध्यात्मिक संबंध जी नहीं सकता, क्योंकि जब तक शरीर के भीतर बैठा है तब तक बिना संबंध तो जी नहीं पाएगा। ध्यान जैसे कि छूना है, जब हम ध्यान करते हो तो छूते हैं, एकांत में ध्यान करते हो, आंखें बंद करते हो, अपने आप को ही हजार कोनों से छूते हो।
सतगुरु पहले कहा था कि मुझे ज़्यादा पढ़ना नहीं, मुझे ज़्यादा सुनना नहीं, या तो उब जाओगे या डूब जाओगे। अब की बार क्या होगा, उब जाएंगे या डूब जाएंगे।
कुछ लोग उबेंगे और कुछ लोग डूबेंगे। जिन्हें डूबने की कला मालूम नहीं और जिनका रिश्ता डूबने से है ही नहीं, वे ऊब जाएंगे। तुम किस बात से ऊब जाते हो? किसी चीज़ की यदि पुनरावृत्ति हो तो तुम ऊब जाते हो, लेकिन तुम श्वास से कभी ऊबते नहीं। श्वास आती है जाती है, आती है जाती है, लगातार श्वास लेते चले जा रहे हो, वर्षों वर्षों से लेते चले जा रहे हो और ऊबते नहीं, क्योंकि श्वास जीवन का स्रोत है और जो जीवन का स्रोत है उससे तुम उबोगे नहीं। मैं जीवन का स्रोत हूं, अगर तुम जान गए तो उबोगे नहीं, तो उबोगे नहीं तो डूब जाओगे। श्वास में डूबे ही हुए तो हो, श्वास है और लेते हो, श्वास जाती है फिर लेते हो, ऐसे जैसे कि श्वास एक सागर है और उसी श्वास में तुम डुबकी लगाते रहते हो, सारी जिंदगी डुबकी लगाते रहते हो। श्वास समंदर है और डूब रहे हो। मैं एक समंदर जैसा हूं और तुम मुझ में डूब जाओगे। लेकिन यदि मेरी हकीकत से राब्ता नहीं है, मेरे विस्तार से कोई सामना नहीं हुआ तुम्हारा, तो तुम कैसे डूब सकोगे?
जिन्हें दिखाई नहीं देता और पास समंदर है और उन्हें सुनाई भी यदि नहीं देता तो वे डुबकी नहीं लगा सकते समंदर में। न तो जिन्हें दिखाई देता न तो जिन्हें सुनाई देता वे डुबकी नहीं लगा सकते। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनके पास ना तो आंखें होती हैं ना सुनने की शक्ति होती है, लेकिन वे छू लेते हैं समंदर को, जान जाते हैं लहरें आती हैं, पाँव को लहरें छू जाती हैं और जानते हैं कि ये लहरें सागर की लहरें हैं और डुबकी लगा लेते हैं और मिट जाते हैं। अगर तुम मुझे छू भी लो तो तुम डूब जाओगे। ऐसा नहीं कि मुझे ऐसे छू लो तो तुम डूब जाओ, मुझे छूने की कोशिश करो, ऐसे छूना जैसे किसी को आज तक तुमने छुआ ही नहीं। मैं पहले, आज से लगभग 9 सालों पहले, पहले प्रेम में था किसी स्त्री के साथ, यशोधरा, और मैंने उसे छुआ भी नहीं और मैंने उसे छू लिया था। मुझे उसका नाम भी मालूम नहीं था, मैंने सिर्फ देखा और मैंने उसे छू लिया था। छू लेने से प्रेम हो जाता है। तुमने कभी देखा? तुम किसी को भी छू लेते हो तो प्रेम जैसा मालूम पड़ता है। अगर तुम भौतिक तरीके से भी किसी को छूते हो तो ऐसा लगता है कि थोड़ा प्रेम आया। कोई मित्र तुम्हारा, उसके कंधे पर तुम हाथ रख लेते हो, अब मित्र जाएगा तो थोड़ा बुरा लगेगा, मित्र की थोड़ी चिंता होगी, घर पहुंचा या नहीं, हो सकती है, होनी चाहिए। तो ये तो जो छूना है ये भौतिक तरीके से छूना है, ये भौतिक छुअन है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। इससे भी प्रेम आता है। लेकिन मुझे तुम क्या भौतिक तरीके से छुओगे तो प्रेम हो जाएगा, संभावनाएं हो जाएगा, लेकिन कितने लोग मुझे छुएंगे? और 8 अरब की आबादी वाली दुनिया में से 2 लाख लोग भी एक साथ छूने की कोशिश करें तो मैं पूरी तरह छुआ जाऊंगा <laughs> और मारा जाऊंगा, दब जाऊंगा, तुम्हारी छुअन से दब जाऊंगा, संभव नहीं। तो मैं नहीं कहता कि आ आकर मुझे छुओ। हालांकि लोग जाते हैं मंदिर और शिवलिंग को छूते रहते हैं, मंदिर की जो मूर्ति है उसको छूते रहते हैं और उन्हें ऐसा लगता है कुछ हो जाता है। औपचारिक तरीके से छूने से कुछ होता नहीं। मंदिर की मूर्ति को छूने से लाख बार छुओ और औपचारिकतावश छूते हो तो कुछ होता नहीं, लेकिन अगर मूर्ति को भी भावना से छुओ तो कुछ होता है। तुम किसी स्त्री को भी अगर पूरी भावना के साथ छूते हो, वासना के साथ केवल नहीं छूते हो तो कुछ होता है। और यदि वासना के साथ भी छूते हो लेकिन तुम्हारा छूना केवल वासना के कारण नहीं है, तब भी कुछ होता है। तुम मुझे जब देखते हो, मेरी आवाज़ जब तुम्हारी तुम्हारी जो ये पूरी ज़िंदगी है उसके अस्तित्व में मेरी आवाज़ जब फैलती है, तुम मुझे सुनते हो, तुम मुझे देखते हो, तुम मेरा एहसास भर करते हो, तुम जैसे कि मुझे छूते हो। कैसे छूते हो मुझे? मैं तुम्हें एक होता हूं, तुम मुझ में एक होते हो। ध्यान जैसे कि छूना है।
जब हम ध्यान करते हो तो छूते हैं, एकांत में ध्यान करते हो, आंखें बंद करते हो, अपने आप को ही हजार कोनों से छूते हो। और जैसे कि तुमने पहले कभी अपने आप को छुआ नहीं है, असंख्य कोनों से जब अपने आप को ध्यान में छूते हो तो हैरतअंगेज रूप से परेशान हो जाते हो, बेचैन हो जाते हो, अनिद्रा घेर लेती है क्योंकि तुमने अपने आप को कभी छुआ नहीं और पहली बार छूते हो। ऐसा है जैसे कि आग को पहली बार छुओगे तो परेशान हो जाओगे, कई बार भी छुओगे तब भी परेशान हो जाओगे। अपने आप को छूना आग से छूने से कम नहीं है। बड़ी शक्ति भीतर तुम्हारे है और छूते हो और परेशान हो जाते हो। मैं भी शक्ति हूं, होश के साथ नहीं छुओगे तो परेशान हो जाओगे और परम होश के साथ छुओगे तो परम परेशान हो जाओगे और फिर मेरे पास आना चाहोगे। आ जाओगे तो तुम मुझे फिर से छुओगे और फिर जाओगे नहीं, और फिर जब मुझे ठीक प्रकार से छुओगे तो तुम हर किसी को छू लोगे। मुझसे शुरुआत करो, छूने से शुरुआत करो, क्योंकि छूना एक रिश्ता कायम करना है। लोग एक दूसरे को छूने से डरते हैं, आपको मालूम है, लोग एक दूसरे को छूने से डरते हैं। कभी तुम सड़क पे चलते हो, ऐसे ऐसे करके चलते हो, शरीर बचाते चलते हो, कोई छू ना जाए। हमारी सभ्यता ऐसी है कि हम किसी को छूना नहीं चाहते, कोई हमें छू जाए हम नहीं चाहते, कहीं कोई बीमारी ना हो जाए। क्या करें, दुनिया ऐसी है, कभी कभी तो बचाना पड़ता है कि कोई छू ना जाए। पुरुष है तो हजार दफे बचाता है, कोई स्त्री छू ना जाए क्योंकि केस हो सकता है। दुनिया ऐसी है, पता नहीं तुम साधारण तरीके से ही चलो, अचानक से तुम्हारा शरीर किसी स्त्री के शरीर से टकरा जाए और स्त्री बोले आपने मुझे छुआ क्यों। भारत में ऐसा हो सकता है। हालांकि तुम छूना नहीं चाहते थे, तुम बस चलते थे और शरीर टकरा गया और स्त्री कहती है आपने मुझे क्यों छुआ। तुम चलते हो, कोई गरीब व्यक्ति तुमसे टकरा जाता है, तुम चलते हो, कोई गरीब व्यक्ति तुमसे टकरा जाता है, तुमने कहा तुमने मुझे क्यों छुआ। छुआछूत की भावना तो अभी भी है। जब तक तुम जीवन को छुओगे नहीं तब तक छुआछूत की भावना कायम रहेगी। जब तक छुओगे नहीं तब तक डूबोगे नहीं। पानी में डूबने के लिए भी पानी को छूना तो पड़ता है। अगर तुम हाथ से न भी छुओ तो डूबने के लिए कम से कम शरीर का स्पर्श तो पानी में चाहिए। तो शरीर तो पानी को छूता है, डूबने के लिए छूना पड़ता है। मुझ में डूबने के लिए मुझे छूना पड़ेगा, मेरी बातों में डूबना पड़ेगा, मेरी बातों के बारे में जागरूक होना पड़ेगा। तुम्हारी नस नस में मेरी बातें दौड़ जाएं, मेरी बातें केवल तुम्हारा ज्ञान न बने, मेरी बातें तुम्हारा सहज स्वभाव बने, व्यवहारिक स्वभाव बने, वैज्ञानिक स्वभाव बने, तब तुम मुझ में डूब पाओगे। डूबना प्रेम है। आपने कहा कि कौन डूबेगा, कौन वंचित रह जाएगा, कौन उबेगा।
जो प्रेम कर सकते हैं और करते हैं और करेंगे, वे नहीं उबेंगे। प्रेम तुम्हें कभी ऊबने नहीं देता। तुमने कभी देखा <clears throat> तुम्हारी माँ की साड़ी हो मौजूद और तुम्हारी माँ दुनिया में मौजूद नहीं, माँ की साड़ी सदैव प्रिय होती है क्योंकि माँ से प्रेम था। साड़ी से तुम उबोगे नहीं क्योंकि तुम्हारी माँ की साड़ी है और माँ से प्रेम था। जहाँ प्रेम है वहाँ उबना तो नहीं हो पाता, और जहाँ घृणा है वहाँ उबना हो जाता है, जहाँ नफरत है वहाँ उबना हो जाता है। तुम अपने काम से घृणा करते हो, पसंद नहीं करते, उबना हो जाएगा। तुम डॉक्टर हो या इंजीनियर हो या वैज्ञानिक हो या कोई भी हो, और तुम्हारा प्रेम तुम्हारे काम से नहीं, तुम ऊब जाओगे और थक जाओगे और चाहोगे ये काम फिर ना करें और जल्दी से जल्दी ये काम समाप्त हो जाए, ठीक रहेगा। लेकिन यदि काम ही तुम्हारा स्वभाव है, जो काम करते हो वही तुम्हारा सहज स्वभाव है, वही तुम्हारी अभिलाषाएं हैं, वही तुम्हारे लिए तुम्हारा जीवन, तुम्हारा सब कुछ है। काम में ऐसे डूब जाओगे जैसे कि ऐसा डूबना कभी नहीं हुआ। तुम भूखे हो प्यासे हो मालूम नहीं चलेगा, काम में डूबते इतने ज़्यादा हो, कई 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 घंटों के बाद मालूम चलेगा मुझे भूख भी लगी है, प्यास भी लगी है, कहीं जाना भी है, कोई बुलाता भी है। काम में इतने डूब गए कि मालूम ही नहीं चला कुछ और ही होता है, मालूम ही नहीं चला कुछ और की ही ज़रूरत है। किसी प्रेमिका से बातचीत करते हो, कोई बुलाता भी हो तो जल्दी मालूम नहीं चलेगा, कुछ और काम करना भी हो जल्दी पता नहीं चलेगा, भूल जाओगे। प्रेम में अक्सर ही लोग दूसरी बातें भूल जाते हैं। प्रेम में अक्सर ही डूबना हो जाता है। प्रेम अक्सर ही समायोजन को जन्म देता है, एकता को जन्म देता है। प्रेम जब भी होता है तुम्हारा एक होना उससे हो ही जाता है जैसे तुम प्रेम करते हो। प्रेम डुबकी लगाना है, बिना प्रेम डूबना संभव नहीं, और बिना डूबना तो जीवन भी संभव नहीं। श्वास में डूबोगे तो जीवन आएगा, श्वास में नहीं डूबो तो जीवन नहीं आएगा। और मैं ऐसा कहता हूं तुमसे कि किसी भी एक कार्य में यदि तुम तल्लीनता से डूबते कभी नहीं, कभी भी नहीं, तो तुम जी नहीं सकोगे। जीवन में कोई ऐसी चीज होनी चाहिए जिसमें तुम तल्लीनता से सदैव के लिए, शाश्वत काल के लिए, हैरतअंगेज रूप से, अजीबोगरीब पागलपन रूपी तरीके से डूब जाते हो, तो तुम जी सकोगे। मैं जो करता हूं उसमें इतना डूब जाता हूं तो मैं जी पाता हूं। कोई मुझसे कहे कि ये काम बंद कर दीजिए, लोगों से बात मत कीजिए, सन्यासियों से मिलिए मत, प्रवचन मत दीजिए, कविता मत कीजिए, तो मैं जीकर क्या करूंगा? क्योंकि मेरे जीवन का स्वभाव ही यही है। मैं संबंध स्थापित करता हूं अपने बीच, तुम्हारे बीच, दुनिया के बीच। मेरा जीवन एक संबंध की शिक्षा है। मैं इस संबंध में इतनी तल्लीनता से कायम हूं कि इसके सिवा मेरे पास और कोई दूसरा उपाय नहीं। मैं भी डूब रहा हूं। ऐसा मत सोचना तुम मुझ में डूबे तो तुम ही डूबे, मैं भी तुम में उतना ही उसी अनुपात में डूब गया हूं।
क्योंकि मैं तुम में डूबता नहीं तो मैं तुमसे इतना कुछ कहता नहीं। मैं उनतीस साल का हूँ, सुबह के साढ़े तीन बजते हैं या चार बजते होंगे, मैंने समय देखा नहीं। मैं तुम में डूबता नहीं तो अभी सोया होता। मैं तुम में डूबता नहीं तो मेरी कोई गर्लफ्रेंड होती, उससे बातचीत करता रहता, कुछ ऐसा करता जिससे कि तुमसे वंचित रह जाऊं। अगर तुमसे प्रेम नहीं करता तो केवल पदार्थ से प्रेम करता, केवल शरीर से प्रेम करता, तो तुम्हारे पास अभी तुमसे बात नहीं करता। मैंने अपनी रातें तुम्हें दी हैं, मैंने अपना दिन, मैंने सारा जीवन तुम्हें दिया है। क्यों? कोई कारण नहीं। अगर कारण है तो प्रेम है, और गहरे में जाऊं तो प्रेम भी जैसे कि दिखाई देता नहीं। एक अजीब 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 आकर्षण है, अज्ञात आकर्षण है, परिभाषा से परे आकर्षण है। और गहरे में जाऊं, और गहरे में जाऊं, और गहरे में जाऊं तो आकर्षण भी नहीं है, स्वभाव है, प्रकृति है। मेरी प्रकृति तुम, तुम्हारी प्रकृति मैं हूं। अगर सारा जगत प्रकृति ही है तो तुम भी प्रकृति ही हो और मैं भी प्रकृति ही हूं। मुझ में भी ध्यान प्रकृति में ही ध्यान है और तुम में भी मेरा ध्यान प्रकृति में ही ध्यान है। अगर सारा जगत संसार, ये सारा जगत, सारा संसार अगर ईश्वर ही है तो तुम भी ईश्वर ही हो, मैं भी ईश्वर ही हूं। मेरी पूजा भी ईश्वर की ही पूजा है, तुम्हारी पूजा भी ईश्वर की ही पूजा है। लेकिन केवल अगरबत्ती घुमाने वाली पूजा की बात नहीं कर रहा। अगरबत्ती तो तुम आसानी से दस रुपए में खरीद कर ला सकते हो और दो रुपए की माचिस से जलाकर खूब ऐसे अगरबत्ती मेरे आगे कर भी कर सकते हो, अगरबत्ती हिला भी सकते हो, डुला भी सकते हो, अगरबत्ती के साथ जो करना चाहे कोई कर सकता है। अगरबत्ती घुमाने से पूजा होती नहीं। पूजा का बहुत गहरे में अर्थ है आराधना, मंत्र। पूजा का बहुत गहरे में अर्थ है महानतम से महानतम शक्ति की तरफ धन्यवाद की भावना से भरना। लोगों के पास और कोई तरीके नहीं तो वे अगरबत्ती घुमाते हैं। वे सम्मान की भावना से पूजा को देखते हैं। अगरबत्ती घुमाना सम्मान की भावना है, लेकिन उससे भी तुम्हारा अहंकार गिर जाए पूरी तरह संभव नहीं है। अक्सर आराधना को प्राप्त लोग नीचे झुक जाते हैं, ये भी केवल सांकेतिक है। उससे भी ज़्यादा अगर कोई भावनाओं को प्राप्त हो, आराधना की भावनाओं को प्राप्त हो, तो अश्रुओं से भीग जाता है। तो जब व्यक्ति अश्रुओं से भीग जाता है और तब आराधना करता है, तो ऐसी आराधना बहुत उच्च कोटि की आराधना है। एक स्तर और आराधना का है।
जब तुम अश्रुओं से भी भीगते हो और मौन भी हो जाते हो और आंखें भी बंद हो जाती हैं और पता नहीं तुम्हें क्या हो जाता, कुछ मालूम नहीं चलता, तुम पूरी तरह और पूरी तरह एक अज्ञात शक्ति को प्राप्त हो जाते हो, एक अज्ञात वास्तविकता को प्राप्त हो जाते हो, एक अज्ञात अस्तित्व में मिल जाते हो, खुल जाते हो। ऐसी भक्ति उससे भी उच्च होती है, उससे भी ऊंची भक्ति होती है। एक ऐसी भक्ति होती है जहां तुम्हें ब्रह्म का पता चलता है, तुम ही परमात्मा हो ऐसा मालूम चलता है और तुम घोषणा कर देते हो। यह सर्वोत्तम भक्ति है। लेकिन इस सर्वोत्तम भक्ति को प्राप्त होने के लिए जरूरी नहीं कि हर व्यक्ति घोषणा करता फिरे, मैं ब्रह्म, मैं परमात्मा। इस हकीकत से जब सामना होगा तब करना घोषणा। कुछ लोग नहीं कर पाते घोषणा, क्या करें, आवश्यकता नहीं होती। लेकिन मैं कहता हूं कि जब ब्रह्म को प्राप्त हो तो घोषणा करना, क्योंकि बहुत से लोग प्राप्त नहीं हैं और वहां जाना चाहते हैं और वहीं जाने के लिए आए हैं। तुम्हारी ज़रूरत इन लोगों को है, तुम घोषणा करना ताकि ऐसे लोग तुम्हारे पास आ सकें, तुम्हारी निजता को अनुभव कर पाएं, तुम्हारे समीप आ पाएं और तुम्हारे समीप रहकर तुम्हें अनुभव कर पाएं। ऐसे लोगों के लिए तुम प्रेरणा स्रोत बनो, ऐसे लोगों के लिए तुम जीवन के स्रोत बनो, ऐसे लोगों के लिए मुक्ति के स्रोत बनो। वंचित ना रह जाएं ऐसे लोग तुमसे, क्योंकि ऐसे लोगों को तुम्हारी ज़रूरत है। ब्रह्म को प्राप्त होना तो घोषणा कर देना, लेकिन इस जल्दबाजी में मत रहना कि ब्रह्म को प्राप्त होंगे तो घोषणा कर देंगे। कब घोषणा करें, जल्दी से करें, इसलिए ब्रह्म को प्राप्त मत करना, प्राप्ति हो जाए और तुम कोई परिश्रम मत करना प्राप्ति के लिए, ऐसा कहता हूँ। ब्रह्म को तुम छू भी जाओ, ब्रह्म हो भी जाए, तुम ब्रह्म हो जाओ, ब्रह्म तुम हो जाए, मालूम भी ना चले, मालूम भी ना चले, क्योंकि उसमें मालूम नहीं चलता है। जब तुम ब्रह्म हो जाते हो तो पता ही नहीं चलता, क्योंकि पता होने न और ना पता होने, पता होने और ना पता होने से भी परे हो जाते हो, ज्ञान होने और न होने से भी परे हो जाते हो। तो ब्रह्म की जो प्राप्ति है, ज्ञान की प्राप्ति है, तुम कह नहीं पाओगे, क्योंकि अधिकतर जो ज्ञान है संसार में सांसारिक ज्ञान है, और सांसारिक जो ज्ञान है वो सूचना आधारित है। इस सूचना को जब तुम जीते हो तो ऐसा लगता है कि थोड़ा ज्ञान मिला, लेकिन फिर भी ज्ञान सूचना है। ज्ञान अधिकतर मामलों में साधारण तरीके से सूचना है, सूचना के सिवा ज्ञान कुछ भी नहीं। लेकिन ब्रह्म का जब पता चलता है तो सूचनाएं प्राप्त नहीं होती। मैं कहता हूं ज्ञान भी मिलता नहीं है। जो परम स्वभाव तुम्हारा है उसमें तुम मिल जाते हो, तुम ब्रह्मचारी हो जाते हो, ब्रह्म जैसा आचरण तुम्हारा हो जाता है, तुम वही हो जाते हो जो होने की सर्वोत्तम संभावना तुम्हारी थी, अधिकतम संभावना तुम्हारी थी, उच्चतम संभावना तुम्हारी थी। और मैं ऐसा कहता हूं, जब ब्रह्म हो जाते हो तो तुम्हारी उच्चतम संभावना निखर के आती है।
और भी उच्चतम संभावनाएं हैं, निरंतर चलती, निरंतर बढ़ती, निरंतर गतिमान होती उच्चतम संभावनाएं हैं। उन उच्चतम संभावनाओं को निरंतर तुम निरंतर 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 अनेक अनेक स्तरों पर छूते चले जाते हो। ब्रह्म केवल स्टैटिक होना नहीं है, स्टैग्नेंट होना नहीं है, स्थिर हो जाना नहीं है। बहुत डायनेमिक कॉन्सेप्ट है, बहुत ज़्यादा डायनेमिक है, गतिमान अवधारणा है। तुम हर क्षण ब्रह्म और ब्रह्म और ब्रह्म को प्राप्त होते रहते हो। मैं लगातार तुमसे बातें कहता हूँ, मैं कहाँ कोई किताब पढ़ के कहता हूँ, मैं कहाँ कोई स्क्रिप्ट पढ़ के कहता हूँ, मुझे कहाँ सिखाया गया, मैंने कहाँ कुछ याद किया, लेकिन कहता हूँ, क्योंकि मैं सूचना आधारित ज्ञान तुम्हें नहीं दे रहा। मैं तो कहता हूं मैं अनुभव आधारित ज्ञान देता हूं, लेकिन फिर भी ये ज्ञान अनुभव आधारित ज्ञान नहीं है। और जो ज्ञान मुझे मिला है और जो ज्ञान मैं तुम्हें देता हूं, ये जो ज्ञान नाम शब्द है, ये ज्ञान भी ज्ञान नहीं है। मैं जो तुमको देता हूं वो ज्ञान भी नहीं है और ये अनुभव भी नहीं है, एक रहस्य है। और जो देता हूं वो भी एक रहस्यमय शक्ति है, एक रहस्यमय शक्ति का प्रतिपादन करता हूं, प्रसारण करता हूं तुम्हारी तरफ। तुम उस शक्ति को, तुम उस कंपन को, उन तरंगों को छू जाते हो और भीतर कुछ हो जाता है। और ऐसा कुछ हो जाता है जिसकी कोई परिभाषा नहीं, जिसके कोई मापदंड नहीं, जिसकी कोई गणना नहीं, जिसकी कोई संख्या नहीं, जिसका कोई चित्र नहीं, जिसका कोई आकार नहीं, जिसकी कोई आवाज नहीं, जिसकी कोई गूंज नहीं। और ऐसी गूंज, ऐसी गूंज जो परिभाषा से परे है, जो शरीर के सभी इंद्रियों से परे है और अनुभव की सभी इंद्रियों से परे है, ऐसी गूंज। मेरे ऐसे शब्द हैं जो शब्दों से परे हैं, जिनका उच्चारण भी नहीं है। कई बार लोग मेरे उच्चारण के मद्देनज़र कुछ बात कहते हैं, मैं कहता हूं मेरे शब्द उच्चारण से भी परे शब्द हैं, क्योंकि बहुत मुश्किल होती है मुझे कि मैं अपना अनुभव, अपना एहसास, अपना जीवन, इन सब की अभिव्यक्ति शब्दों के माध्यम से करूं, क्योंकि हो नहीं पाता। और अक्सर जब मैं प्रवचन पूरा करता हूं, हालांकि पूरा हो तो नहीं पाता क्योंकि आजीवन भी करता रहूंगा तो कुछ पूरा होने वाला नहीं, लेकिन जब भी मैं रिकॉर्डिंग बंद करता हूं और बैठता हूं तो मैंने देखा है कि मैंने जितनी भी अभिव्यक्ति की है, मुझे ऐसा लगता है मैंने कुछ किया ही नहीं। वो जो मुझे कहना था अधूरा रह गया, अपूर्ण रह गया, खाली रह गया, बाकी रह गया और मुझे फिर से आना पड़ता है। 19 जनवरी 1990 को सुबह मैं सोचता था, शरीर त्यागने से पहले कुछ अधूरा रह गया, मुझे फिर आना पड़ेगा। मैंने इतना कहा और मैंने कुछ कहा ही नहीं।
जब ऐसा हो जाए तो समझना तुम डुबकी लगा रहे हो। जब ऐसा हो जाए सब कुछ अधूरा मालूम पड़े, अधूरेपन से डरना मत। अधूरापन सुंदर है, अधूरापन प्रतीक्षा का संकेत है, अधूरापन जीवन की रचनात्मकता है। जितने भी कवि हैं रचनात्मक कवि हैं, और जब तक उनके भीतर रचनात्मकता है तब तक अधूरापन रहेगा, और जब तक अधूरापन है तब तक रचनात्मकता रहेगी, और जब तक रचनात्मकता अधूरापन ये दोनों रहेंगे तब तक कविता रहेगी। वैज्ञानिकों के भीतर, वैज्ञानिकों के भीतर जब तक अधूरापन रहेगा तब तक वे वैज्ञानिक रहेंगे, और जिस दिन अधूरापन समाप्त हो जाएगा उस दिन वैज्ञानिक समाप्त हो जाएंगे। संत के भीतर जो अधूरापन है वो रहेगा, और जिस दिन अधूरापन समाप्त हो जाएगा संत सांसारिक हो जाएगा। संत जैसा व्यक्ति, कोई भी संत जैसा व्यक्ति या संत, संत जैसे भी लोग होते हैं और संत होते हैं। कुछ लोग संत जैसे होते हैं, पूरे संत नहीं हुए, लेकिन संत का स्व-, स्वभाव जो थोड़ा सा भीतर है, निखरा है, खिला है, तो संत जैसे प्रतीत होते हैं, लेकिन है नहीं। और एक जो संत है, जो पूरा पूरा संत है, वो पूरा खाली है और पूरा अधूरा है, उसके भीतर कुछ नहीं, इतना अधूरा है, इतना अधूरा है कि संतों को लोगों की जरूरत होती है। एक अधूरापन है, संबंध का अधूरापन है। संत संबंध कायम करना चाहता है, आध्यात्मिक संबंध कायम करना चाहता है, और आध्यात्मिक संबंध इस जगत में, जगत के लोगों के साथ, शरीर में बैठे लोगों के साथ कायम हो बहुत मुश्किल है। तो सांसारिक संबंध कायम करने पड़ते हैं, गुरु शिष्य के संबंध कायम करने पड़ते हैं। फिर बहुत वक्त लगता है, बहुत प्रयास भी लगते हैं, फिर जाकर शिष्यों के साथ आध्यात्मिक संबंध कायम हो पाते हैं। ऐसा मत सोचना कि गुरु के आध्यात्मिक संबंध शिष्यों के साथ तुरंत ही कायम हो जाते हैं, समय लगता है। गुरु को समय लगता है, शिष्यों को समय लगता है, क्योंकि शिष्य पूरा समर्पित अभी नहीं, गुरु तो समर्पित है लेकिन शिष्यों की तरफ से अभी समर्पण पूरा नहीं, तो गुरु चाहकर भी आध्यात्मिक संबंध कायम नहीं कर पाता। और गुरु इतना प्यासा है, इतना अधूरा है कि बिना आध्यात्मिक संबंध जी नहीं सकता, क्योंकि जब तक शरीर के भीतर बैठा है तब तक बिना संबंध तो जी नहीं पाएगा। और बिल्कुल आध्यात्मिक संबंध ही चाहता है। इस आध्यात्मिक संबंध की जो चाहत है, और जैसा कि भौतिक जगत में रहता है, भौतिक जगत के संबंध के बिना तो ये आध्यात्मिक जगत का जो संबंध है इसकी उपस्थिति नहीं हो पाएगी। तो कई बार ऐसा होता है और हर बार ही ऐसा होता है कि आध्यात्मिक संबंध बिठाने के लिए भौतिक जगत से संबंध कायम करने पड़ते हैं। अब मैं आपसे आध्यात्मिक संबंध जोड़ रहा हूं, इसके लिए मुझे कुछ चीजें कायम करनी पड़ती हैं। माइक्रोफोन लगाना पड़ता है, कैमरा रखना पड़ता है, हजार तरह की जटिलताएं मुझे कायम करनी पड़ती हैं।
आपसे बातचीत करनी पड़ती है। ये भी एक तरह का एफर्ट तो है ही, थोड़ा तो मैं बोलता हूं। अगर शरीर अस्वस्थ हो तो बोलने में थोड़ी दिक्कत तो होगी, शरीर अभी पूर्णतः स्वस्थ है तो बोलने में दिक्कत नहीं होती। लेकिन अभी भी संबंध आध्यात्मिक नहीं, सांसारिक है। और जब तक तुम मुझे सुनते हो संबंध सांसारिक है, लेकिन सुनने के बाद भीतर कुछ ऐसा कांप जाता है, उस कांप जाने के बाद तुम आनंदित होते हो। उस आनंद का प्रवाह, उस आनंद की जो गंगा है वो आध्यात्मिक है, वो आध्यात्मिक संबंध है, उसकी तरफ इशारा मैं कर रहा हूं। मुझे सुनना आध्यात्मिक संबंध नहीं है, वो तो सांसारिक ही है। मेरा भौतिक शरीर ही देखते हो, मेरी भौतिक आवाज ही सुनते हो। मुझे छू जाओ तो भौतिक रूप से ही छुओगे, और क्या करोगे। लेकिन मुझे सुनने के बाद भीतर कुछ कंपित होता है, कुछ तरंगें प्रवाहित होती हैं, भीतर एक नदी का विस्तार होता है। उस विस्तार में जब तुम और विस्तृत होते हो और बहना शुरू होता है, तब जाकर आध्यात्मिक संबंध विकसित होता है। और उसके बाद यदि तुम अश्रुओं से भीगते हो, मौन को जाते हो और ऐसा लगता है कि अब मुक्ति का समय आ गया, अब कोई झंझट नहीं, अब कोई अब कोई झंझट नहीं, किसी प्रकार की कोई चिंता नहीं, और बस ऐसे होते हो, बैठते हो और जैसे कि मृत हो गए, उस आध्यात्मिकता को मैं आध्यात्मिकता कहता हूं। उसकी तरफ इशारा कर रहा हूं। वहां से प्रार्थना की शुरुआत होती है, वहां से पूजा शुरू होती है। ऐसे नहीं मंदिर में घंटी बजाने से, अगरबत्ती जलाने से मेरे आगे नहीं, कुछ नहीं होता। तुम चाहो तो जलाकर देख लो, और वर्षों जलाओ और कुछ होगा नहीं। स्त्रियां वर्षों वर्षों से भारत में अगरबत्तियां जलाती, कुछ होता नहीं। हजारों हजारों वर्षों से लोग मंदिरों में झुकते हैं मूर्तियों के आगे, और कुछ होता नहीं। हजारों हजारों वर्षों से लोग गुरुओं के पांव छूते हैं, पखारते हैं, तकिया रखते हैं नीचे, कुछ होता नहीं। हर प्रकार की जो आराधना जिससे तुम वाकिफ हो, अधूरी आराधना है, क्योंकि वास्तविक आराधना तुमने जानी नहीं, तुम तरंगित नहीं हुए, तुम रोमांचित नहीं हुए। कभी ऐसा लगा जीवन की तरफ इतना इतना उत्साहित हो गए, इतना उत्साहित हो गए कि ऐसा लगता है कि सारा जीवन अभी इस केंद्र पर आ गया, ऐसा लगता है सारा जीवन इस बिंदु पर आ गया, कुछ हो गया और जीवन जीने के लिए तुम पागल हो गए। ऐसा कभी-कभी हो जाता है और तुम नाचने लगते हो। उस नाचने की तरफ मेरा इशारा है। वो नाचना आध्यात्मिक नृत्य है, वो नाचना तुम्हारी पूजा, वो नाचना तुम्हारी आराधना है। वो नाचना, वो जो नृत्य का संगीत और बिना संगीत के जो संगीत है वही मंत्रोच्चारण है। उस नृत्य का जो अनसुना अज्ञात संदेश है, अनसुना अज्ञात संगीत है, जिसको सुना भी नहीं जा सकता और पीछे कोई संगीत नहीं है, और उसमें तुम थिरकते हो, नाचते हो, वो संगीत मंत्रोच्चारण है, वही ओंकार है। ओ ओम ऐसा है। ये ओम भी तो बोलना है, लेकिन जब तुम उसमें डूबोगे इस ओम को बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी और तुम ऐसा तुम महसूस करोगे सुनाई देता है और सुनाई देता नहीं। साकार परमात्मा ऐसा लगेगा दिखाई देता है और दिखाई देता नहीं। निराकार परमात्मा ऐसा लगेगा प्रतीत होता है और साकार हो जाएगा। अजीब विरोधाभास घटेगा। निराकार साकार होता मालूम चलेगा, साकार निराकार होता मालूम चलेगा। अनसुनी शक्तियां सुनी हुई शक्तियां मालूम चलेंगी और सुनी हुई शक्तियां अनसुनी शक्तियां अनसुनी आवाजें आहटें मालूम चलेंगी। अनदेखे शरीर देखे हुए मालूम पड़ेंगे, देखा हुआ शरीर अनदेखा मालूम पड़ेगा। तुम शरीर को देखोगे ऐसा लगेगा कभी तुमने इस शरीर को देखा ही नहीं, और जब देख लोगे और जब दिखाई देगा तो ऐसा लगेगा देखा ही नहीं, और जब सोचोगे दिखा ही नहीं फिर देखोगे तो दिखता है, और जब देख लोगे तो देखोगे तो दिखता है और फिर दिखता नहीं, और जब देखोगे नहीं दिखता फिर दिखता है और दिखता नहीं। ऐसा भक्त पागल हो जाता है और ऐसे पागल भक्त, ऐसे भक्तों की जरूरत है। ऐसे पागल भक्त ही परमात्मा की सेवा कर सकते हैं, ऐसे पागल भक्त ही परमात्मा की आराधना कर सकते हैं, ऐसे पागल भक्त ही परमात्मा हो सकते हैं। जब तुम्हें मालूम चले कि मैं विरोधाभास हूं, मैं जो कहता हूं सब कुछ एक कॉन्ट्राडिक्शन है, एक विरोधाभास है। मैं अभी तुमसे कहता हूं, कई बार मैंने कहते वक्त ऐसा सोचा कि ये विरोधाभास पैदा कर रहा हूं और विरोधाभास हो रहा है, क्योंकि आधे घंटे पहले मैं जो बोलता था अब उस बात को काट दूंगा, अब जो बोलूंगा अगले क्षण उस बात को काट दूंगा। लगातार अपनी बातों को काटता चला जा रहा हूं, लगातार अपनी बातों का उल्लंघन करता चला जा रहा हूं और ऐसा मालूम चल रहा है कि लगातार उस तेजोमय शक्ति में मेरा प्रवेश हो रहा है। और लगातार यदि इस विरोधाभास में तुम प्रवेश करोगे, लगातार इस विरोधाभास में अगर प्रवेश करोगे तो लगातार परमात्मा में प्रवेश तुम्हारा नहीं हो जाएगा। ऐसा कैसे हो सकता है? ऐसा कैसे हो सकता है? विरोधाभास में प्रवेश करो, कभी कुछ निश्चित नहीं है। निश्चित ज्ञान की तरफ यदि बढ़ोगे तो अज्ञान को प्राप्त होगे, अनिश्चित ज्ञान की तरफ बढ़ोगे, अनिश्चित ज्ञान की संभावनाओं की तरफ बढ़ोगे तो अनिश्चितता की गति में तुम्हारा प्रवेश होगा। और यही अनिश्चितता परमात्मा का साम्राज्य है। अनिश्चितता ही परमात्मा का साम्राज्य है। कभी कोई ज्ञान सटीक ज्ञान नहीं है और ब्रह्म ज्ञान तो सटीक बिल्कुल भी नहीं है। ब्रह्म ज्ञान इतना बहाव वाला और इतना लचीला है, इतना अजीब है कि जब भी तुम प्रकट करने की कोशिश करोगे तुम ऐसा सोचोगे कि मैं प्रकट तो कर रहा हूं लेकिन लोग वंचित रह जाएंगे, और तब ऐसा महसूस होगा मैं प्रकट कर तो रहा हूं लेकिन प्रकट हो नहीं पाता, अभिव्यक्ति हो नहीं पाती। आध्यात्म के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता और आध्यात्म के बारे में सब कुछ कहा जा सकता है। यही आध्यात्म की सुंदरता है।
और इसी सुंदरता में तुम डूब सकते हो। तुमने कभी देखा स्त्री बड़ी सुंदर मालूम पड़ती है? तुम बहुत तलाशोगे कि क्यों सुंदर मालूम पड़ती है। हो सकता है उसका चेहरा बहुत खूबसूरत हो, उसका शरीर बहुत खूबसूरत हो। उस शरीर के भीतर भी तुम प्रवेश करो और देखो शरीर भी कारण नहीं है। परिभाषा, व्याख्याएं तुम्हारे पास मौजूद नहीं, सुंदरता क्यों है? और ऐसा नहीं कोई कुरूप स्त्री तुम्हें सुंदर मालूम नहीं पड़ेगी, तुम ठीक से देखो और सुंदर मालूम होने लगेगी। तुमने ठीक से देखा ही नहीं, तुम्हारे भीतर देखने की कला मौजूद ही नहीं है। कुरूप व्यक्ति में सुंदरता को तलाशने के लिए जरा एक्सपर्टीज चाहिए, जरा कुशलता चाहिए, क्योंकि कुरूप तो केवल शरीर हो सकता है, शरीर टेढ़ा मेढ़ा हो सकता है, थोड़ी कुरूपता वहां आ सकती है, बिल्कुल निश्चित है। लेकिन उस कुरूप व्यक्ति में उसकी सुंदरता तलाशना यह हर व्यक्ति से संभव नहीं है। केवल संत कर सकता, केवल परमात्मा ऐसा कर सकता। और जब कुरूप व्यक्ति में तुम सुंदरता देखोगे और देखोगे कि सुंदरता क्यों है, और तुम्हें मालूम चलेगा सुंदरता का कोई कारण नहीं। वैसे ही जैसे सुंदर व्यक्ति में सुंदरता को तलाशते थे, गहरे जाते थे, देखते थे सुंदरता क्यों है, और मालूम नहीं चलता था सुंदरता क्यों है। आध्यात्म के जगत में क्यों यह प्रश्न अक्सर रह ही जाता है, क्यों और क्यों सुंदर है। आध्यात्म में अक्सर ये बनावट रही जाती है कि आखिर कैसे और कैसे सुंदर है। आध्यात्म में ये रूपरेखा रही जाती है कि क्या और क्या सुंदर है, क्यों, कैसे, क्या, कब, सब सुंदर है और इसका कोई उत्तर नहीं है। परमात्मा कैसा है, कहाँ है, कब है, कैसे है, क्या है, सुंदर है, लेकिन उत्तर मौजूद नहीं है। लेकिन बतलाया जा सकता है और नहीं बतलाया जा सकता है। तुम मुझ में डूब सकते हो, लेकिन कोशिश करोगे डूबने की तो नहीं डूब पाओगे। कुछ लोग ऐसा करेंगे, डूबने की कोशिश करेंगे, अच्छा अच्छा डूबते हैं, आप बोलते हैं तो डूबते हैं, हाँ डूब रहे हैं, डूब रहे हैं, आंखें बंद करेंगे और थिरकने लगेंगे। सब दिखावा है, सब दिखावा है। मैं कई स्त्रियों से मिलता हूं, उनसे बातचीत करता हूं, पहले वाक्य में ही कहती हैं कि ओशो प्रेम नमन, और मैं जानता हूं उनके भीतर न तो मैं हूं, न ही प्रेम है और न ही नमन है। वो किसी को नमस्कार नहीं करती, उनका नमस्कार केवल औपचारिकता है। स्त्रियां ऐसी हो गई, ओशो प्रेम नमन। ओशो प्रेम नमन मतलब क्या? औपचारिकता। संसार के लोग गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग कहते हैं, आध्यात्मिक लोग ओशो प्रेम नमन। आध्यात्मिक लोग लोग कहते हैं जय श्री राम, जय श्री कृष्णा। सब औपचारिकता है, सब औपचारिकता है। कई स्त्रियां मेरे पास आती हैं, मुझसे कहती हैं मैं जानती हूं आप वही हैं, आप रजनीश हैं। मैं कहता हूं नहीं, तुम नहीं जानती मैं रजनीश हूं। वे पूछती हैं क्यों? मैं कहता हूं मैं पिछले एक वर्ष से देख रहा हूं, तुम मेरे पिछले जन्म की बातें साझा करती हो, लेकिन इस जन्म की एक बात तुमने साझा नहीं की। मैं ये नहीं कहता तुम साझा करो, लेकिन एक बार भी तुमने नहीं किया, और तुम कहती हो मैं रजनीश हूं। नहीं, तुम मेरे सामने आकर पाखंड करती हो। तुम चाहती हो कम से कम इस व्यक्ति से भी स्वीकृति ले लें, कहीं हुआ ही तो क्या करेंगे, लेकिन अभी समर्पण, पूरा समर्पण नहीं हुआ। और तुम्हें क्या लगता है तुम साझा कर भी दोगी मेरी वीडियोज को तो क्या तुम्हारा समर्पण पूरा हो जाएगा? तुम जब मुझसे बातचीत करोगी तुम्हारे शब्दों में तुम्हारा समर्पण देख लूंगा मैं। तुम जब मुझे देखोगी तुम्हारी आंखों में तुम्हारा समर्पण देख लूंगा मैं। तुम मुझे जब छुओगी तो तुम्हारे छूने में समर्पण तुम्हारा देख लूंगा मैं। कई स्त्रियां ऐसी थी, हाथ में हाथ डालकर चलती थी, छूती थी और कहती थी आपके बिना तो रह नहीं पाएंगे, और मैं जानता हूं कि वे मेरे बिना ही रह सकती है, और मैं रहूं तो मैं बाधा बन जाऊं। उनके छूने में भी उनका समर्पण देख लेता हूं, उनके छूने में भी उनका झूठ पकड़ लेता हूं मैं। अगर तुम जरा भी शांत हो गए, अगर तुम जरा भी गहरे में जीवन में चले गए तो तुम जान लोगे कौन झूठ बोल रहा है। तुम जान लोगे कौन झूठ बोल रहा है। मैं जान लेता हूं। अगर तुम मेरी पूजा करते हो मेरे सामने और मैं जानता हूं कि तुम्हारी पूजा पूजा नहीं है, पाखंड है, मैं जानता हूं, मैं कह दूंगा तुम झूठ बोल रहे हो। अक्सर मैं ऐसा कहता नहीं लोगों से, मैं ज्यादा वाद विवाद नहीं करता, लेकिन दूसरी बार बात भी तो नहीं करता हूं, दूसरी बार बात भी तो नहीं करता हूं। कई लोग मेरे पास आते हैं, कहते हैं आपके सिवा मेरे जीवन में कोई नहीं है। मैं कहता हूं बहुत अच्छी बात, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपको आशीर्वाद। और दूसरी बार कभी भी बात नहीं करता हूं। उन्हें समझ जाना चाहिए वे झूठ बोलते हैं, तभी मैं उनसे दोबारा बात नहीं करता। बिना कारण ही दोबारा बात नहीं करता। वे सोचते होंगे बिना कारण ही दोबारा बात नहीं करता। वे आते हैं, मैं चला जाता हूं, एक बार बात करता हूं, ब्लॉक कर देता हूं। क्यों? क्योंकि मैं जानता हूं वे झूठ बोल रहे हैं। और मैं ऐसी अपेक्षा करता हूं कम से कम तुम मेरे पास आओ तो सच तो बोलो। तुम मुझसे घृणा करते हो तो कम से कम सच तो बोलो, गलती क्या इसमें? मैं तुम्हें ठुकराऊंगा नहीं। घृणा करने वाले लोगों को मैं अपने पास रखता हूं, ठुकराता नहीं। तुमने देखा नहीं, घृणा करने वाले लोग जो टिप्पणियां करते हैं, कमेंट्स करते हैं, गालियां देते हैं, उन्हें ब्लॉक नहीं करता मैं। और मैं जानता हूं ऐसी टिप्पणियां देखकर लाखों लोग मेरे पास नहीं आएंगे, क्योंकि सोचेंगे मैं झूठ हूं, नकली हूं। ये जो घृणित कमेंट्स हैं, इसके कारण हो सकता है मेरा आश्रम कभी ना बने, क्योंकि लोग सोचेंगे मैं झूठा हूं, मैं नकली आदमी हूं, मैं कोई रजनीश नहीं हूं। मेरी जो मार्केट वैल्यू है कम हो जाएगी, मेरी जो क्रेडिबिलिटी है, मेरी जो विश्वसनीयता है बाजार में, समाज में कम हो जाएगी। लेकिन मैं मार्केट वैल्यू की फिक्र नहीं कर रहा हूं, मैं विश्वसनीयता की फिक्र नहीं कर रहा हूं, क्योंकि मेरे पास कुछ देने को है, मैं देना चाहता हूं। अगर लोग इंतजाम करेंगे, लोग व्यवस्थाएं करेंगे कि मैं जो देना चाहता हूं उन्हें नहीं मिले, मैं कोशिश करूंगा कि मैं दूं, लेकिन मैं इतनी भी कोशिश नहीं करूंगा कि लोगों के खिलाफ चला जाऊं और बोलूं कि इन माध्यमों को नष्ट करें, इन इंतजामों को नष्ट करें ताकि मैं दे सकूं। नहीं, मैं इतना नहीं करूंगा।
जिन्हें चाहिए वे आएंगे और मेरे पास जितना है मैं दूंगा। हाँ, लेकिन देखूंगा तुम्हारे पास धन है और तुम देना नहीं चाहते और लेना चाहते हैं तो मैं नहीं दूंगा। मैं देखूंगा तुम्हारे पास धन है, तुम लेना चाहते हो, मैं देना चाहता हूं, तुम धन देना नहीं चाहते, मैं दूंगा ही नहीं कुछ। जो आदमी धन नहीं दे सकता अगर उसके पास है, वो समर्पण क्या करेगा? जो पॉकेट थोड़ी हल्की नहीं कर सकता है वो अहंकार का बोझ कैसे उतारेगा? अजीब बात है। ऐसा नहीं जो गरीब हैं वे मेरे पास नहीं आ सकते, बिल्कुल आ सकते हैं और आ जाते हैं और आने देता हूं धन के मामले में जो गरीब हैं। लेकिन मैं जब जानता हूं कि वे गरीब तो हैं लेकिन अभी अमीर होना चाहते हैं, अमीर होने की संभावना बाकी है और उसकी तरफ उनकी दौड़ ज़्यादा है, मेरी तरफ जो दौड़ है इस आकांक्षा के साथ दौड़ है कि मेरे पास आएंगे तो अमीर हो जाएंगे, कोई कृपा बरस जाएगी, कोई आशीर्वाद मिल जाएगा, तब मैं नहीं आने देता। ऐसे गरीब लोगों से कहता हूं धन के मामले में आप थोड़े अमीर हो जाएं फिर आएं, तो उन्हें हटा देता। लेकिन करुणावश हटाता हूं, कोई निजी दुश्मनी मेरी नहीं किसी से। तो ऐसे लोग जो झूठ बोलते हैं और मेरे पास आते हैं और झूठ बोलते हैं और दिखाना चाहते हैं कि सच बोलते हैं, वे नहीं डूब पाएंगे मुझ में, वे ऊब जाएंगे। और जो पहले सारा जीवन झूठ बोलते थे और मेरे पास आकर दो सच बोल देते हैं, मैं उनका हो जाता। तुम कह दो तुम बुरे हो, मैं तुम्हारा हो जाऊंगा। तुम कह दो मैं तुम्हें अच्छा नहीं लगता, मैं तुम्हारा हो जाऊंगा। तुम सच तो कहो, तुम सच तो कहो, तुम कुछ भी सच तो कहो, मैं तुम्हें नहीं ठुकराऊंगा। हालतें ऐसी हैं कि मजबूरियां जिंदगी की इस तरफ, उनकी बेवफाई में वफा को देख रहा हूं मैं ऐ सनम, जब से उन्होंने रुख मेरा किया। आंसू बहुत हैं और बूंदें बारिशों की इन आंसुओं में एक तरफ, सावन का मौसम था और वो भीग गए मेरे साथ ऐ दोस्त, सावन का मौसम आज सावन का मौसम हुआ। सावन का मौसम आज सावन का मौसम हुआ। दिन के उजाले में रात के अंधियारे में, नूर ए जहां के बाद और इस अंधियारे में, जो मेरा हुआ है ऐ सनम वो मेरा हुआ। मेरी सरहदों से आगे फासले हैं इतने, मेरे जहां में हैं फासले इतने, जो मेरे पास आकर और पास आ गए हैं ऐ दोस्त, कुछ वक्त से भी अगर हाँ तो मेरे हुए।
इतना मुमकिन ना हुआ कि मर मिटूं मैं तुम पे, देखा है मैंने तुम्हें कुछ ऐसे कि मर मिटे तुम मुझ पे। मुझसे मिलकर तुम मिट ही गए हो अगर ऐ सनम, तो मुझसे मिलना तुम्हारा मिलना हुआ। कुछ आ रहा है आहिस्ता मेरी तरफ अपनी आहटों के साथ साथ, मैं चूम कर उसे जो मिट ही गया उसमें ऐ सनम, मैं कहूँ कि उससे मुझे मोहब्बत हुई। मेरे फासले हैं बेपनाह और मैं सागर हूँ बेपनाह, छुओ तुम मुझे और बनी रह जाए तुम्हारी प्यास तुम में। तुम आए मेरे पास और तुम कहीं मेरे बात गए ही नहीं। इंतज़ार कुछ ऐसा कि मिटता नहीं ये इंतज़ार, ज़िंदगी इंतज़ार है मेरे सनम, इंतज़ार की सरहद के आगे ज़िंदगी और कुछ भी नहीं। रफ्तारे मामला है यहाँ, रफ्तार इस दुनिया की कुछ ज़्यादा, दौड़ रहे हैं कब से किसी की तलाश में, और दौड़ है हमारी की पूरी होती नहीं। एक फिरदौस और यकीन है कि यकीन है तुम्हें मुझ पर, मुझे यकीन तुम पर हो न हो। जब देखते हैं तुम्हें तो मिट से जाते हैं बार बार, ऐसा मिटना क्या यकीन से ज़्यादा नहीं, ऐसा मिटना क्या यकीन से ज़्यादा नहीं। बर्दाश्त कर रहे हैं खुद को खुद की बर्दाश्त से ज़्यादा, बर्दाश्त कर रहे हैं खुद को खुद की बर्दाश्त से ज़्यादा। बर्दाश्त सरहद ए ज़मीं पर हैं कुछ देर से तुम्हारे लिए, और हम तुम में तुम से ज़्यादा, और हम तुम में तुम से ज़्यादा। जी अमृत,
जी सतगुरु जी थोड़ा हैंग हो गया।
आप मुझे सुन तो पा रहे हैं जी? कोई बात नहीं, आप यद्यपि मुझे देख नहीं पाते लेकिन देख लेंगे जब YouTube पर मैं प्रसारण करूंगा इस video का, तो video आप बेझिझक आराम से देख सकते हैं, वहाँ हैंग नहीं होगी video. कभी-कभी मैं कुछ कहता हूँ और कुछ लोगों का मस्तिष्क हैंग हो जाता है, कभी-कभी मैं कुछ कहता हूँ और video ही हैंग हो जाती है, ऐसा हो जाता है। तकनीकी कुछ कारण रहे होंगे तो ऐसा हो जाता है, लेकिन आप मुझे सुन तो पाते हैं। आपकी तो केवल video हैंग हुई है, बहुत देर से बहुत लोग मुझे सुन पा रहे हैं, उनके मस्तिष्क हैंग ना हो गए हों, यही सोचता रहता।
काफ़ी देर हमने बात की, कितना वक्त हो गया मुझे तो पता भी नहीं चला।
जी सर। जी सतगुरु।
जी, अगर आपको नींद नहीं आती हो तो आप कर सकते हैं। बिल्कुल कीजिए प्रश्न। और मैं ऐसा कहूँ कि ये जो प्रश्न आपका होगा यह आखिरी प्रश्न होगा, क्योंकि साढ़े चार बजते हैं और फिर साढ़े चार के बाद पाँच बजे यहाँ थोड़ा शोर होगा, क्योंकि लोग उठेंगे तो फिर मुँह हाथ धोएंगे तो कभी कभार थोड़ा शोर आ जाता है। तो आज इसी प्रश्न के साथ मैं जब उत्तर दूंगा तो विराम लूंगा और फिर अगले सत्र में, अगले सेशन में हम फिर से शुरुआत करेंगे, फिर से इस सेशन को, इस सत्र को आगे बढ़ाएंगे। तो ये प्रश्न आखिरी प्रश्न हो।
जी सतगुरु, जब आप लास्ट टाइम एक जंगल से गुजर रहे थे तो आपसे पूछा गया था कि इस दुनिया का ज्ञान आपके पास कितना है, ब्रह्म का ज्ञान। तो आपने पत्तों की तरफ इशारा किया था कि जितने ये पत्ते पड़े इतना ज्ञान है। तो आपसे फिर क्वेश्चन किया गया था, था कि आपने ज्ञान कितना दिया है, तो आपने एक मुट्ठी भर पत्ते अपने मुट्ठी में ले लिए थे और बोला था जितना ये पड़े हैं पत्ते इतना ज्ञान दे दिया, बस इतना बाकी है जो हमारी मुट्ठी में है। तो सतगुरु, क्या इस बार वो मुट्ठी खोल जाएगी?
इस बार मैं ये कहना चाहूँगा कि मेरे पास जो ज्ञान है, जीने मात्र के लिए जो उपयोगी है उतना ज्ञान है। उठना जानता हूँ, बैठना जानता हूँ, लिखना पढ़ना जानता हूँ, बोलना जानता हूँ, अंग्रेजी, हिंदी और कुछ भाषाओं का ज्ञान है। वीडियो रिकॉर्डिंग जानता हूँ कैसे करूँ, एडिटिंग जानता हूँ कैसे करूँ, जीवन की जो और बुनियादी ज़रूरतें हैं उन ज़रूरतों को पूरा कैसे करूँ, इसके बारे में ज्ञान है। ये समस्त ज्ञान सांसारिक भौतिक ज्ञान है, सीमित ज्ञान है। ज्ञान की बात करें तो मैं कहता हूँ कि मैं कुछ भी नहीं जानता। जितना पत्ते जानते हैं उतना भी नहीं जानता, जितना जीव जंतु जानते हैं उतना भी नहीं जानता। मैं आपसे कहूँ कि एक चींटी जितना जानती है उतना आप नहीं जानते। सच में एक चींटी जितना जानती है उतना आप नहीं जान सकते। एक सियार जितना जानता है, एक हाथी जितना जानता है, आप नहीं जान सकते। एक मोर जितना जानता है आप नहीं जान सकते। और भी कुछ जंगली जानवर हैं, बहुत प्रकार के पक्षी हैं। ये जो पक्षी, ये जो पशु पक्षी, ये जो जीव जंतु हैं, ये जितना जानते हैं आप नहीं जानते, मैं नहीं जानता। तो ज्ञान के बारे में मैं बस इतना ही कहूँगा, ज्ञान के बारे में इतना ही मैं बस कहूँगा कि मेरे पास जो ज्ञान है जीवन के लिए उपयोगी ज्ञान है, जितना जीवन को चाहिए उतना है। अखबार पढ़ता हूँ, आर्टिकल्स पढ़ता हूँ, कभी कभार कुछ न्यूज़ की वीडियोस देख लेता हूँ ताकि वो जो सामाजिक ज्ञान है, सांसारिक ज्ञान है, सीमित ज्ञान है, अपने आप को अपडेटेड रख सकूँ, उतना प्रयास करता रहता हूँ। लेकिन सच में जो वास्तविक ज्ञान होता है उसके बारे में यदि आप पूछते हैं तो मैं कहता हूँ कि मेरे पास नहीं है, मैं जानता ही नहीं। जानने से परे जो हकीकत है वहां का मैं हूं। और जब तुम कुछ भी जानना ना चाहो तो मेरे पास आना, और जब जानना चाहते हो और आते हो तो वहीं चले जाओगे जहां मैं कहता हूं जाने को कि तुम नहीं जानते और नहीं जानना चाहते, वहीं चले जाओगे, मैं भेज दूंगा वहां। तुम आओगे तो मेरे पास कुछ जानने की इच्छा से, और जब आ जाओगे तो फिर कुछ जानना नहीं चाहोगे, लेकिन फिर भी चाहोगे कि मैं कुछ बोलूं, लेकिन मेरे कुछ बोलने से तुम्हारे भीतर कोई भी ज्ञान समाहित नहीं हो पाएगा और ऐसा लगेगा दूसरों को कि तुम कुछ जानने लगे हो। ऐसा दूसरों को लग सकता है कि तुम कुछ जानने लगे हो, लेकिन तुम कुछ जानते नहीं, ऐसा तुम्हें लगेगा। दूसरे अभी भी तुम्हें समाज, विज्ञान और भौतिक जगत के मापदंडों से आंकने, तौलने, तुलना करने की कोशिश करेंगे, और तुम जब आत्मिक रूप से अपने आप को देखने की कोशिश करोगे तो ज्ञान से परे तो तुम हो गए हो, ऐसा आभास होगा, तो लगेगा कि ज्ञान कुछ है नहीं भीतर। सांसारिक ज्ञान भी इतना विस्तार वाला है, इतना विराट है, इतना विराट है कि तुम हर प्रकार के सांसारिक ज्ञान से भी वाकिफ नहीं हो सकते। तो लगभग लगभग सांसारिक ज्ञान भी अपार है, वो भी अनंत है। और जो आध्यात्मिक ज्ञान है वो तो ज्ञान है ही नहीं, वो तो कंपन है, वो तो संगीत है, और संगीत को जाना नहीं जा सकता, संगीत में थिरका जा सकता है, संगीत को जाना नहीं जा सकता, संगीत के दौरान नाचा जा सकता है। तो मैं कहता हूं अगर तुम मेरे पास बैठे हो तो जानना मत, नाचना। मेरे पास बैठे हो तो जानना मत, नाचना। और मेरे पास जो ज्ञान है वो संगीत है, और तुम्हारे नृत्य को प्रज्वलित करेगा ये संगीत, ऐसी संभावना है। मेरा ज्ञान संगीत जैसा ज्ञान है, और मैं कितना दूंगा तुम्हें, मैं मोल भाव नहीं करता। मैं ना एक किलोग्राम दे सकता हूँ, ना दो किलोग्राम दे सकता हूँ, ना हज़ार टन दे सकता हूँ। मैं तराजू पर तौलता नहीं, और मैं बस इतना मानता हूँ कि मैं तुम्हें जितना भी देता हूँ, देने की कोशिश करता हूँ। हालांकि देता भी नहीं, देने के लिए भी परिश्रम करना पड़ता है। कुछ लोग रुपए देते हैं और सोचते हैं कि हमने इतना दे दिया। अगर मैं ऐसा सोचूं कि मैं दे रहा हूं तो मैं देने वाला हो गया, मेरे भीतर अहंकार बैठ जाएगा, मेरा अहंकार मुझे बोझिल कर देगा, मेरे भीतर से बहता है।
मेरे भीतर से एक गंगा प्रभावित होती है जो तुम्हें प्रभावित करती है। मेरे भीतर से गंगा प्रभावित होती है, प्रवाहित नहीं कह रहा हूं, मेरे भीतर से गंगा प्रभावित होती है, मुझसे प्रभावित होती है और तुमको प्रभावित करती है, और मेरे भीतर से गंगा प्रवाहित होती है और तुम में प्रवाह करती है। मेरे भीतर से गंगा प्रवाहित होती है और तुम्हारी तरफ बहती है और प्रवाह करती है। गंगा का प्रवाह मेरे तुम्हारे बीच है और तुम पवित्र होते हो, और दोबारा तुम्हारी तरफ से गंगा मेरी तरफ बहती है और मैं पवित्र होता हूं। मैं तो कहता हूं जब मेरा तुम्हारा संवाद होता है तो भौतिक रूप से भी मेरा शरीर पवित्र होता रहता है। मैंने ऐसा देखा है कि जब मैं प्रवचन करता हूँ और छः सात घंटे दस घंटे लगातार करता हूँ, ना तो प्यास लगती, ना तो भूख लगती, ना तो ज़्यादा पसीना आता। अगर ऐसी नहीं है तो कम पसीना आता, आता लेकिन कम आता, और आता है तो मालूम नहीं चलता कि आता है, किसी प्रकार की असुविधा नहीं होती। और शरीर जैसे कि लगता है पवित्र ही रह गया, शरीर मलिन नहीं होता। ऐसे मैं बैठता हूं तो लगता है कि हाँ आठ दस घंटे के बाद लगता है कि नहाऊं, और जब मैं प्रवचन देता हूं और उठता हूं तो ऐसा लगता है कि अभी भी बारह तेरह घंटे में ऐसे रह सकता हूं, शरीर मलिन हुआ ही नहीं। मेरी तरफ से जो जा रहा तुम्हारी तरफ है वो प्रवाह है, सूचना का नहीं, न तो अनुभव का, पवित्रता का। पवित्रता कैलकुलेट नहीं की जा सकती, उसकी गणना नहीं की जा सकती। पवित्रता बस पवित्रता है, पवित्रता बस पवित्रता है, और पवित्रता पवित्र करती है। मेरी जो तरंगे हैं तुम्हें पवित्र करेंगी। तौलना मत तरंगों को, तौलना मत कितने पवित्र हुए। तरोताजा जब हो जाओ, नाचने जब लगो, आनंदित जब हो जाओ, मुस्कुराने जब लगो, पागल जब हो जाओ, तो कहना कि जो आता था आ भी गया और पता नहीं कितना आया और कब तक आता रहेगा, लेकिन कुछ आ रहा है और जो आ रहा है मुझसे भी टकरा रहा है और आकर टकरा रहा चारों तरफ, चारों जहां से है, और मैं माध्यम बन रहा हूं। और जो भी मेरे पास आएगा मुझसे टकरा के जाएगा वो भी पवित्र हो जाएगा, मैं भी पवित्र हो गया था। एक मंत्रोच्चारण मेरी तरफ से उठता है, तुम में भी मंत्र बैठते हैं, तुम कुछ कहते हो उसके बाद तुम भी मंत्रोच्चारण करते हो, जो सुनते हैं वे भी मंत्रोच्चारण करते हैं और वे भी मंत्रों को ही सुनते हैं। मैं जो कहता हूँ शास्त्रों का भी ज्ञान है, मैं जो कहता हूँ शास्त्रों से परे भी ज्ञान है, मैं जो कुछ भी कहता हूँ एक नया शास्त्र है और मैं जो कुछ भी कहता हूँ उसे शास्त्रों में समाहित नहीं किया जा सकता। देखने की शक्ति जैसी तुम्हारी, देखने की अवस्था तुम्हारी जैसी तुम वैसे ही देखोगे, जैसी तुम्हारी दृष्टि होगी वैसा ही मैं दिखाई दूंगा। अगर तुम्हारी दृष्टि केवल मेरे कुर्ते तक सीमित, मेरे शरीर तक सीमित, तो मैं एक शरीर वाला आदमी दिखाई दूंगा। तुम्हारी दृष्टि विशाल, मैं नारायण कृष्ण दिखाई दूंगा, मैं राम दिखाई दे सकता, मैं जीसस दिखाई दे सकता, मैं परमात्मा पर ब्रह्म परमात्मा परमेश्वर दिखाई दे सकता। देखने की शक्ति, देखने की क्षमता, देखने की कला तुम्हारी जैसी, मैं वैसा ही दिखाई दूंगा। तुम मुझ में अपराधी देखोगे, शत्रु देखोगे, चोर देखोगे, दिखाई देगा। और मैं ऐसी स्वतंत्रता तुम्हें देता हूं और ऐसी संभावनाएं विकसित करता हूं कि तुम जो भी देखना चाहो मेरे भीतर देख लोगे। तुमने कभी देखा नहीं, गुलाब को ठीक से देखो, गुलाब बहुत सुंदर प्रतीत होता है, और नजदीक जाओ, और नजदीक जाओ, गुलाब के ऊपर जमी थोड़ी धूल भी दिखाई देती है। माइक्रोस्कोप से देखोगे तो गुलाब के ऊपर और आसपास और भीतर भी जीवाणु नजर आएंगे, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। वहां गुलाब की खुशबू, ऐसा लगेगा ये कैसी खुशबू थी, यहां तो जीवाणु मौजूद है, कैसी खुशबू थी, यहां कुछ अपवित्र है, यहां धूल है, यहां ऐसा, यहां वैसा। गुलाब पूरी संभावना कायम करता है कि तुम सब कुछ देख सको, लेकिन यदि धूल के बावजूद भी गुलाब तुम्हें गुलाब नजर आता है, जीवाणुओं के बावजूद भी यदि गुलाब तुम्हें गुलाब नजर आता है, और आसपास जो थोड़ी अपवित्रता है और थोड़ी धूल है और थोड़ी कीचड़ है, उसके बाद भी यदि यदि गुलाब गुलाब नजर आता है और, और उसकी खुशबू तुम्हें आकर्षित करती है, उसकी खुशबू यदि तुम्हें आह्लादित करती है, प्रसन्न करती है, तो ठीक से तुमने गुलाब देखा। मुझ में बुराइयां हैं, लाख बुराइयां हैं। कभी कभार लोग मुझसे बातचीत करना चाहते हैं और मैं सोचता हूं अभी नहीं करूंगा, मैं भी बुरा हूं थोड़ा इस मामले में, मेरी जब मर्जी होती है तो करता हूं, अपनी सहूलियत के आधार पे करता हूं। अभी अमृत मुझसे बातचीत करना चाहते थे और मैंने पूरा समय लिया, मैंने पूरा इंतजाम किया। मैंने सोचा मैं अपनी सहूलियत के आधार पर करूंगा, उन्हें देरी हो रही है। मैंने सोचा, लेकिन मैंने सोचा कि अगर उन्हें देरी हो रही है और वे सच में मुझसे मिलना चाहते हैं तो क्या सारी रात प्रतीक्षा नहीं कर सकते? और अगर सारी रात प्रतीक्षा नहीं कर सकते फिर मुझसे मिलना नहीं चाहते। कभी कभार ऐसा हो जाए तुम्हारी बहन घर रात को देर से आए, जब तक आती नहीं तब तक सोते नहीं, और सुबह तक ना आए तब तक सोओगे नहीं, प्रतीक्षा करते रहोगे, उसका फोन जब तक लगेगा नहीं प्रतीक्षा करते रहोगे, कोशिश करोगे जाएं कहाँ है, खोजोगे उसको, फोन लग जाए तो पूछोगे कब आओगी, और शायद तब भी जब बता दे कि सुबह आऊंगी, तब भी जब आ जाए तब तक तुम सो नहीं। प्रतीक्षा तुम्हारी गहरी थी, प्रेम गहरा था। अगर आप मुझसे सच में मिलना चाहते हैं तो प्रतीक्षा कीजिएगा। छह महीनों से वीडियो रिकॉर्ड नहीं करता था, चार महीनों से नहीं करता था, जब से भी नहीं करता था। जिन्हें प्रतीक्षा थी वे कर रहे हैं और उनकी प्रतीक्षा सफल हुई और मैं आज आया। पाँच महीनों के अंतराल के बाद आया, कोई संन्यासी मेरे पास आया और उसके भीतर मैंने सत्य की अग्नि देखी। मैंने सोचा कि मैं आज से ही शुरू करूं। हाँ, बीच-बीच में मैंने अमेरिका के कुछ लोगों के साथ अंग्रेजी में प्रवचन दिए, लेकिन केवल फेसबुक पर डालता था, क्योंकि उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं हुई थी। और जैसे हमने रिकॉर्डिंग की थी, मैं समाधि की अवस्था में रहता था, तो शरीर से पूरी तरह संपर्क में नहीं था, तो मुझे पता नहीं चलता था कैसे मैं रिकॉर्ड करूं, कैसे कैमरा उठाऊं, कैसे माइक्रोफोन लगाऊं। मैं एक असीम आनंद की अनुभूति, अनुभूति में सराबोर रहता था। ऐसा लगता था जैसे कि मैं बेहोश हूं। तो शरीर का ज़्यादा ज्ञान नहीं होता था, तो वही रिकॉर्ड करते थे। तो रिकॉर्डिंग की क्वालिटी ज़रा ठीक नहीं होती थी, क्योंकि वो अपनी तरफ से रिकॉर्ड करते थे और दूसरे फ़ोन से रिकॉर्ड करते थे, तो लाउड स्पीकर से जो रिकॉर्डिंग होती है वहाँ थोड़ा बहुत डिस्टॉर्शन आता है, थोड़ा शोर आता है, तो क्वालिटी बहुत अच्छी नहीं होने के कारण ऑडियो की मैं केवल फेसबुक पर डालता था, यूट्यूब पर नहीं डालता था। और मैं चाहता था यूट्यूब के लोग थोड़ा और इंतज़ार करें, थोड़ा और इंतज़ार करें। इंतज़ार अच्छा है। अमृत ने मेरा इंतज़ार इतना किया है। और सायंकाल से ही करते थे, शाम से ही करते थे, ऑफिस से आते थे घर, घर के बाद भी काफ़ी देर करते थे। सत्र से पहले भी मैंने थोड़ी बातचीत की, उसके बाद इतना इंतज़ार उन्होंने किया। मैं जब आया उसके बाद मैंने कहा कि माइक्रोफोन लगा लूँ, ऐसा कर लूँ, वैसा कर लूँ। जटिलताएं तकनीकी ज़्यादा थी, उन्होंने फिर भी इंतज़ार किया। मैं कहता हूँ ऐसा इंतज़ार ठीक इंतज़ार है, और ऐसी प्रतीक्षा जो कर सकते हैं उन्हीं के पास मैं रह सकता हूँ। जब तक तुम मेरे लिए पागल ना हुए तब तक तुम मेरे पास नहीं आ सकते, और आओगे तो चले जाओगे। जब तक मेरी प्रतीक्षा पागलपन के हदों को न छुए तब तक तुम मेरी प्रतीक्षा न कर सके हो। लेकिन यदि प्रतीक्षा तुम मेरी कर सके हो तो याद रखना तुम मेरी प्रतीक्षा नहीं करते, तुम उसी परम तत्व परमात्मा की प्रतीक्षा करते हो, उसी की प्रतीक्षा है। मैं तो प्रतिनिधित्व कर रहा हूं, मैं तो दिखला रहा हूं, मैं तो केवल प्रतिबिंब हूं, छवि हूं, वही तुमसे बात कर रहा है। और मैं सच कहता हूं, वही तुमसे बात कर रहा है। मैं भी जब देखता हूं कि क्या मैंने बात की, मैं पाता हूं कि मैंने बात नहीं की, मैंने बात नहीं की। क्योंकि जब मैं किचन में जाता हूं, रोटी बनाता हूं, रोटी कभी-कभी टेढ़ी मेढ़ी बन जाती है, कभी-कभी बॉटल पानी का नीचे गिर जाता है, कभी-कभी चप्पल पहनता हूं तो उल्टी चप्पल पहन लेता हूं, कुर्ता पहनता था तो उल्ट, उल्टा कुर्ता पहनता था जब पहनता था तो फिर ठीक मैंने किया। घर में सामान रखता हूं तो सोचता हूं दो चार बार इसको कहां रखूं, फिर रखता हूं तो सोचता हूं यहां नहीं रखना चाहिए था, वहां रखना चाहिए था, और जब वहां रख देता हूं तो सोचता हूं यह भी मैंने गलत किया। कभी-कभी दूसरे को बुलाता हूं, जरा देखो कहां रखना चाहिए।
कभी कोई स्विच ऑन करता है तो मैं सोचता हूं अच्छा ऐसे ऑन करने से ऑन हो जाता है, और मैं जीवन भर स्विच ऑन करता रहा। और कभी कभी सोचता हूं अच्छा ऐसे ऑन करने से ऐसे ऑन हो जाता है, तो ऑफ कैसे होता है? अगर जीवन में इतने कंफ्यूज तुम हो गए तो जानना तुम ब्रह्म को जान गए। क्योंकि जब भी तुम्हारे जीवन में कुछ भी होगा वर्तमान में, तुम ऐसा सोचोगे क्या ऐसा पहली बार हुआ है, कैसे हो गया? अच्छा कुर्ता ऐसे पहनते हैं और कुर्ता पहन लेने के बाद ऐसे लगते हैं। तुम नूतन स्वभाव से भरोगे, तुम आश्चर्य से भरोगे, तुम कौतूहल से भरोगे। जब तक तुम कौतूहल से हर क्षण नहीं भरते तब तक तुम जीते नहीं। मैं कंप्यूटर इस्तेमाल करता हूं और किसी ऑप्शन पे क्लिक करता हूं, किसी मेन्यू पे क्लिक करता हूं और सोचता हूं अच्छा ऐसे क्लिक होता, अच्छा ऐसे हो जाता, अच्छा इतना तेज, ये काम कितना तेज हो जाता है। मैं हर समय कौतूहल से भरा हुआ होता हूं। मैं अभी भी यहां कैमरे को देखता हूं तो मैं सोचता हूं अच्छा ऐसा है, कितना सुंदर है। मैं लेंस को देख रहा हूं, मैं सोचता हूं कितना सुंदर है। इसके फ्लैश को देखता हूं, मैं इसका रंग उजला पाता हूं, मैं सोचता हूं कितना सुंदर है, कितना सुंदर है। ये ट्राइपॉड कितना सुंदर है, सामने रखा बेड कितना सुंदर है, ये सोफा कितना सुंदर है। मैं अपने आप को देखता हूं, अपने हाथों को देखता हूं, मैं सोचता हूं कितना सुंदर है, ये हाथ कितना सुंदर है, मैं कितना सुंदर हूं, ये कुर्ता कितना सुंदर है। अब आप कहेंगे आप अपने आप को सुंदर बोलते हैं तो किसको बोलूं? अगर तुमसे कहता हूं कि तुम सुंदर हो और मैं मुझको सुंदर नहीं प्रतीत होता हूं तो तुम्हें कैसे कह सकता हूं? और स्वयं को सुंदर बोलने में कोई अहंकार नहीं है। और ऐसा व्यक्ति जो खुद को सुंदर नहीं पाता, दूसरों को सुंदर पाता है, वो दूसरों को भी सुंदर नहीं पाएगा। वो औपचारिकतावश सुंदर कह रहा है। कभी तुमने किसी स्त्री को देखा किसी को सुंदर कहते हुए? वे कहती हैं आप बहुत सुंदर लग रही हैं, लेकिन भीतर ही भीतर मुझसे ज्यादा नहीं। और अगर वे कम सुंदर हैं और दूसरी ज्यादा सुंदर हैं तो बोलेंगे सुंदर लग रही हैं, और भीतर एक निराशा के साथ कि मैं उतनी सुंदर नहीं हूं। मैं खुद को सुंदर मालूम पड़ता हूं। मैं खुद को कितना जानता हूं? अपनी सुंदरता की अनंत सरहदों तक, हदों तक जानता हूं। मैं कितना देता हूं? इस ब्रह्मांड का जो अटूट, अपार, विराट, अखंड, अनंत सौंदर्य है, उसकी हदों से अनंत जो हदें हैं, उसकी हदों से अनंत जो हदें हैं, उन हदों के आगे भी तुमको कुछ देता हूं और जानता हूं कि कुछ नहीं देता, क्योंकि देने का सामर्थ्य मेरे में नहीं है। मेरे पास क्या है? साधारण घर, एक आश्रम हो जाएगा, वो भी साधारण होगा। अखंड असीम ब्रह्मांड के आगे, निरंतर विस्तार करते ब्रह्मांड के आगे, वो आश्रम भी कितना छोटा होगा। ब्रह्मांड के फैलाव के आगे देखो ना, जितना भी तुम्हारे पास है कितना थोड़ा, कितना छोटा है। और तुम कहते हो मेरे पास बहुत है, और मैं कहूं कि मैं तुमको देता हूं, देने का सामर्थ्य मुझमें नहीं।
एक अज्ञात स्रोत है, गंगा का जो स्रोत है उस स्रोत से कुछ बहता है, मैं प्रतिनिधि करता हूं, मुझसे वो स्रोत टकराता है, वो प्रवाह टकराती है, वो प्रवाहित होती है प्रवाह, और फिर तुम तक जाती है। अनंत स्रोत का जो स्रोत है उस स्रोत को छूता हूं, मुझको वो स्रोत छूता है, मैं माध्यम बनता हूं, प्रतिनिधित्व करता हूं, प्रतिनिधि बनता हूं, फिर मुझ में वो प्रवाह करता है, फिर वो तुम पर, तुम्हारी तरफ प्रवाहित होता है। मैं क्या दूंगा तुम्हें, और जो मैं दे सकता हूं तुम्हें कोई दे नहीं सकता। लोग तुम्हें धन दे सकते हैं, दौलत दे सकते हैं, शरीर दे सकते हैं, संसार दे सकते हैं, मैं तुम्हें संसार दे नहीं सकता। मैं तुम्हें आध्यात्म दूं, मैं तुम्हें अज्ञात पीड़ा दे सकता हूं। आध्यात्म अज्ञात पीड़ा है, रोमांचक, रोमांचित कर देने वाली अज्ञात पीड़ा आध्यात्म है। मैं वही देता हूं और नहीं दे पाता, और दे देता हूं और फिर नहीं दे पाता, और दे देता हूं और फिर भी नहीं दे पाता। आज इतना ही। ओ।